ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से अध्याय एक, छोड़ो चिंता दुश्चिंता को। भय और पीड़ा को दूर करने के लिए मृत्यु के वास्तविक स्वरूप को जानना बहुत जरूरी है। इस बिंदु पर आज के एपिसोड में चर्चा की गई है। आइए अब हम सुनेंगे स्वामी जगदात्मानंद जी की ही बातें। दुख और मृत्यु। यह मृत्यु है क्या? क्या यह एक भयंकर घटना नहीं है? उत्तर में हमारे ऋषिगण हाँ भी कहते हैं और नहीं भी। वे अपनी आध्यात्मिक अनुभूति के आधार पर बताते हैं कि अज्ञानी लोगों के लिए मृत्यु भयंकर है, पर ज्ञानियों के लिए नहीं। मृत्यु जीवन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना है, परंतु बड़ी विचित्र बात यह है कि बुद्धिमान और शिक्षित लोग भी इसके बारे में नहीं सोचते। मृत्यु के बारे में हमारा ज्ञान अत्यंत अल्प और सीमित है। इसके बावजूद हम बुद्धिमान और प्रबुद्ध होने का दावा करते हैं। मृत्यु तथा परलोक के रहस्य को सुलझाने का दावा करने वाले पुरोहित तथा धार्मिक लोग कहते हैं, अपने चढ़ावों तथा उपहारों के द्वारा स्वर्ग में अपनी जगह सुरक्षित करा लो और भविष्य के बारे में आश्वस्त हो जाओ। पर वे इस गूढ़ विषय पर चिंतन मनन करने में लोगों को प्रोत्साहित नहीं करते। मनुष्य अपने चारों ओर लोगों को काल कवलित होते तथा सगे संबंधियों को यह धराधाम छोड़कर जाते हुए देखकर स्तब्ध रह जाता है। क्षण भर के लिए उसे शोक भी होता है। इसके बाद वह शायद स्वयं को सांत्वना देते हुए कहता है, आगे या पीछे सबको एक ना एक दिन तो मरना ही होगा, परंतु मृत्यु क्या है और उसके परे क्या है, यह प्रश्न वह स्वयं से पूछने में प्रायः कतराया करता है। निकट के संबंधियों की मृत्यु हो जाने पर वह सचमुच ही स्तब्ध रह जाता है। इस मृत्यु के फलस्वरूप वह तीव्र व्यथा का अनुभव करता है और इस वियोग जनित असहायता तथा निराशा का अनुभव करते हुए आंसुओं की झड़ी लगा देता है। परंतु कुछ ही दिनों बाद उसका दुख विस्मृत हो जाता है। वह फिर से अपनी दिनचर्या में डूब जाता है और जब उसकी अपनी मृत्यु सिर पर आती है तो वह अतीव पीड़ा तथा भय के साथ बिना किसी तैयारी के ही चल देता है। अधिकांश लोग कीड़े मकोड़ों की भांति मर जाते हैं। वैसे कुछ लोग कहते हैं, मृत्यु एक प्राकृतिक घटना है, अतः उसके आने पर हमें उसका सामना करना चाहिए। मृत्यु के बारे में हमारे दृष्टिकोण का सारांश बताते हुए एलिजाबेथ कुबलर रोस कहते हैं, यह एक ऐसा विषय है जिससे हमारा यौवन पूजक, युवा पूजक तथा विकास प्रेरित समाज कन्नी काटता रहता है। कभी-कभी कोई खास मौत हमें मृत्यु के स्वरूप की एक झलक दिखा देती है। वह व्यक्ति को अपरिहार्य का सामना करने का साहस भी प्रदान कर सकती है। ये घटनाएं तथा अनुभव हम में साहस का भाव जागृत करने में सहायक होते हैं, परंतु व्यक्ति जब तक मृत्यु के तत्व को नहीं समझता तब तक भयभीत ही बना रहता है। एक दंपति के एक सात वर्ष का पुत्र था। थोड़े ही दिनों की बीमारी से उसका जीवन दीप बुझ गया। उस शोक से राहत पाने के निमित्त वे लोग दक्षिण भारत की ओर चले गए। वहां आजीविका के लिए उन्होंने कोई काम ढूंढ लिया, परंतु मां अपने दिवंगत पुत्र को भुला नहीं सकी। वह सोचती, मेरे पुत्र को भगवान ने आखिर क्यों छीन लिया। वह अपने पुत्र के शोक से अतिशय अभिभूत थी। उसकी मनस्थिति ऐसी थी कि सांत्वना का उस पर कोई प्रभाव न होता और तर्क वितर्क का तो कोई सवाल ही नहीं था। एक युवा पुत्र को खोने वाला व्यक्ति यह कहकर स्वयं को दिलासा दे सकता है, केवल मैंने ही तो अपना पुत्र नहीं खोया है। इस संसार में पुत्र शोक से संतप्त और भी तो अनेक लोग हैं। वस्तुतः यह मृत्यु के साथ एक व्यावहारिक सामंजस्य तथा अपरिहार्य के साथ समझौता कर लेना है। केवल मृत्यु के सच्चे स्वरूप को समझ लेने वाला व्यक्ति ही ऐसी परिस्थितियों में शांत तथा साहसी बना रह सकता है। केवल मृत्यु के सच्चे स्वरूप को समझ लेने वाला व्यक्ति ही ऐसी परिस्थितियों में शांत तथा साहसी बना रह सकता है। कल हम चिंतन करेंगे दुख के विषय में हमारी प्रतिक्रिया। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।